Durga Maa की गरीब कन्या पूजन।
केले ले लो, केले, ताजे ताजे केले ले लो। हे माता रानी, क्या फायदा हुआ तड़के सुबह निकलने का, जो अभी तक बोनी तक भी नहीं हुई। मुझ गरीब की नैया पार करो माँ, और मुझ गरीब के केले बिकवा दो।
Gulshan दिल में उम्मीद लगाए केलों से भरा ठेला लेकर आगे एक रिहायशी इलाके में घुस जाता है।
दुख से ये तो अमीरों का इलाका है, कितनी बड़े बड़े बंगले बना रखे हैं, जिसके पास पैसा है उसके शौक भी बड़े हैं भैया, और हम एक गरीब है जिनकी जिंदगी झोपड़ी में ही गुजर रही है। आह, केले ले लो केले, ताजा ताजा केले ले लो केले।
तभी एक आलिशान बंगले में से गहनों में लदी मालिनी निकलती है। अरे ओ ठेले वाले, कैसे दिए केले?
पचास रुपए दर्जन है माताजी, एकदम मीठे केले हैं।
क्या कहा, पचास रुपए दर्जन? अरे केले बेच रहा है या सोना? बीस रुपए दर्जन देगा तो बोल।
माताजी अगर बीस रुपए दर्जन मैं आपको केले दे दूंगा तो मैं क्या कमाऊंगा? मैं गरीब भी तो दो पैसे कमाने बैठा हूं। अच्छा चलिए आपके लिए चालीस रुपए लगा देता हूं।
बीस रुपए से एक पैसा ज्यादा नहीं दूंगी, देना है तो बोल, वरना तेरे जैसे गरीब ठेले वाले सैकड़ों गुजरेंगे अभी यहाँ से।
अंबिका घर पर मेरी बाट जो रही होगी, कलश भी बिठाना है। एक काम करता हूँ, बीस में ही केले बेच देता हूँ।
अक्सर गरीबी भरे हालात एक लाचार इंसान का इम्तिहान लेने आते हैं। नवरात्रि का पावन त्योहार शुरू हो चुका है। हर जन अपनी सामर्थ्य के अनुसार अपने घरों में कलश रख रहे थे। वहीं अंबिका अपनी टूटी फूटी फूस की झोपड़ी के बाहर उदास बैठी थी। हे माँ दुर्गा, क्या इस बार अपने इस गरीब भक्त को नवरात्रि रखने का सौभाग्य नहीं दोगी? तुम कोई और वर थोड़ी मांग रही हूँ माँ, बस अपनी बेटी को इस नवरात्रि व्रत के सौभाग्य से वंचित मत करो। अंबिका के जीवन में एक बड़ा खालीपन था। शादी के सात साल बाद भी उसकी गोद अब तलक सूनी थी, लेकिन किसी भी परिस्थिति में वह माँ दुर्गा के प्रति अपना मुंह मलिन नहीं करती थी। झोपड़ी के आगे ही एक दो केले के पेड़ लगे थे, जिसे बेचकर Gulshan गुजारे लायक कमा लिया करता था। लेकिन अब नवरात्रि प्रारंभ हो चुकी थी। अब माँ दुर्गा के मंदिर में भक्तों की भीड़ लगी हुई थी। वहीं मंदिर की सीढ़ियों पर एक दुर्गा नाम की बुढ़िया भी बैठा करती थी। अजी आ गए आप?
हाँ, बड़ी मुश्किल से बीस रुपए तीस रुपए की कमाई हुई है अंबिका।
तीस रुपए देखते अंबिका की आंखें दुख और गरीबी से डबडबा गईं, लेकिन उसने अपने दिल को मजबूत करते हुए अटूट भक्ति से कहा, कोई बात नहीं जी, दुर्गा माँ ने जो दिया है उतने में ही कलश बिठाएंगे हम।
अंबिका ने आंगन की मिट्टी से माँ दुर्गा की मूर्ति उभारी और इधर उधर से आम के पत्ते, फूल इत्यादि ले आई। इसके बाद दोनों पति पत्नी कलश स्थापना करते हैं और अंबिका झोली फैलाकर कहती है, हे देवी दुर्गा, तुम तो जगत जननी हो ना, मुझे हीरा मोती चाहिए ना सोना चांदी, बस एक ही इच्छा है, मुझ बांझ की झोली भर दो। <laughs> हजी मैया हमारी विनती सुनेंगी ना?
हाँ अंबिका, माँ दुर्गा हमारी प्रार्थना जरूर सुनेंगी।
चलो जी, आज नवरात्रि का पहला दिन है, मैया के मंदिर चलते हैं। गरीबी के चलते एक थाली में जरा सी मिश्री, फूल, कपूर रखकर मंदिर आती है, तो वहीं मालिनी अपनी बहू काव्या के साथ मेवे मिश्री से चांदी की थालियां सजाकर मंदिर आती है। तभी काव्या गाड़ी से उतरते ब्लॉग बनाने लगती है। So my dear all the friends, हम मंदिर पहुंच चुके हैं और यहाँ कुछ पुअर पीपल्स बैठे हैं एंड आप देख सकते हैं मंदिर की डेकोरेशन। तभी वहां सीढ़ियों पर बैठी एक सत्तर अस्सी साल की बुढ़िया दामन फैलाकर कुछ मांगती है। बेटी, इस गरीब की झोली में कुछ डाल दो, मैंने भी नवरात्रि व्रत रखा है, कन्याओं को कंजक खिलाने की इच्छा रखती हूँ। ये सुनकर अमीर मालिनी बड़े ही मक्खरपन से बोली, अरे ओ गरीब बुढ़िया, तूने अपनी औकात देखी है जो कन्या पूजन करेगी? कुत्ता भीख मांग कर खा रही है, कहाँ से लाएगी कन्या पूजन के लिए सामान, नारियल, केले, चने, खीर पूरी का प्रसाद? दौलत के घमंड और अहंकार में आकर मालिनी उस गरीब बुढ़िया का बहुत अपमान करती है। ऐसे निर्दयी ना बनो, कुछ तो दे कर जाओ। ए बुढ़िया, चल हट, मेरा ब्लॉग बर्बाद कर दिया। दोनों सास बहू उस गरीब को झांक जोड़ कर मंदिर में चली जाती हैं। तभी पीछे से अंबिका आती है और एक बार फिर बुढ़िया उसके आगे भी झोली फैलाती है। बेटी, कुछ पैसे दे दो, मैं भी नवरात्रि व्रत भूखी हूँ, कन्या पूजन करना है। हाँ देती हूँ अम्मा, ये लो, ज्यादा तो नहीं है, बस ये दस रुपए ही हैं। तुमने गरीब को देने के लिए हाथ बढ़ाया है बिटिया, माँ दुर्गा तुम्हें इससे भी बढ़कर दें। ऐसे ही दिन गुजरते हैं और नवरात्रि के एक एक दिन गुजरते हैं। जहां एक तरफ अंबिका गरीबी में फूल और मिश्री से ही मंदिर आकर भोग लगाती, तो वहीं दोनों अमीर सास बहू रोज अपने पैसों का घमंड दिखाती हुई मिठाई मेवों का भोग मंदिर में आकर लगाती, लेकिन किसी गरीब को एक रुपया भी नहीं देती। देखते ही देखते नौ दिन गुजर जाते हैं और कन्या पूजन का दिन आ जाता है। तभी बुढ़िया द्वार द्वार से प्रसाद बनाने का सामान मांगती है।
अरे कोई है घर में मुझे? अरे क्या है अम्मा? बेटी जरा सा आटा चना दे दो, मुझे कन्या पूजन करना है। अरे यहाँ अभी मैंने कन्याओं को प्रसाद नहीं खिलाया, तुम्हें कैसे दे दूं? चलो जाओ, पहले माँ दुर्गा को चढ़ेगा प्रसाद। वह औरत बुढ़िया को भगा देती है। बुढ़िया जितने भी दरवाजों पर जाती है, हर कोई उसे दुत्कारता है। आखिर में बुढ़िया अंबिका की झोपड़ी में आती है, जहां वह चक्की में आटा पीस रही थी। बस आटा पिस गया है, अब जल्दी से प्रसाद बना लूंगी, लेकिन मुझ बांझ के घर कौन भेजेगा बच्ची को? हे माँ दुर्गा, कैसे करूंगी मैं कन्या पूजन? तो फिर तुम मेरे संग कन्या पूजन कर लो बेटी, मैया के मंदिर में। दोनों एक साथ लगकर प्रसाद बनाती हैं। बुढ़िया के हाथों में एक गजब की स्फूर्ति थी। नौ दिन का व्रत रखकर भी अम्मा के चेहरे पर देवी दुर्गा के जैसी चमक है। हे माँ, मुझ बांझ और बूढ़ी अम्मा, हम दोनों का कन्या पूजन सफल करना। हलवा पूरी चने का प्रसाद लेकर वह मंदिर आती है। तभी नौ गरीब कन्याएं सीढ़ी पर बैठी थी। तभी मालिनी और काव्या भी कन्या पूजन करने वहां आई। आंटी देखो, हम नौ कन्याएं हैं, हमें पूरी हलवा का प्रसाद नहीं खिलाएंगी? हट हट, दूर हट, कितनी गंदी मैली हो तुम बच्ची, ये कन्या पूजन का प्रसाद मैं तुम भिखमंगियों को नहीं खिलाऊंगी। चलो काव्या बहू। हे राम, ये माँ के मंदिर में कैसे भक्त हैं जो कन्याओं का ऐसा अपमान भला कौन करता है। चलिए अम्मा, कंजक खिलाते हैं। बुढ़िया नौ कन्याओं के पांव धोती है, तभी उनके पैरों से फूल झड़ने लगते हैं और बुढ़िया के पैरों के छाप लाल हो जाते हैं। हे माँ दुर्गा, ये कैसा चमत्कार है? ये नौ कन्याएं कहीं ये नौ देवियां तो नहीं? और ये बूढ़ी, इनके पांव के निशान लाल कैसे? ऐसे छाप तो मेरी माँ देवी दुर्गा के होते हैं, कहीं ये देवी दुर्गा तो नहीं? लेकिन देवी दुर्गा क्यों अपने ही नाम से कन्या पूजन करेंगी? क्या हुआ बेटी, कन्याओं को प्रसाद बांटो। जी जी अम्मा। तभी अंबिका कन्याओं को तिलक लगाती है, जिसके साथ साथ उस गरीब बुढ़िया के माथे पर कुमकुम लग जाता है। कन्या पूजन में बैठी नौ कन्याएं बार बार उस बुढ़िया को देखकर मुस्कुराती हैं। माँ, प्रसाद लाओ और प्रतीक्षा नहीं होती। हाँ, बस लाई बेटी। अंबिका और बुढ़िया मिल बांट कर कन्या को प्रसाद देते जाते हैं और वह खाती जाती हैं। माँ, और पूरी चना चाहिए, मुझे और हलवा चाहिए। हाँ, ये लो। हे माँ दुर्गा, अभी भी कन्या खाई जा रही है, जाने कटौती में कितना प्रसाद है। जैसे ही बर्तन में से प्रसाद घटता है तभी बुढ़िया के हाथ से एक सुनहरी रोशनी होती है और सारे बर्तन हलवा पूरी चने से खूब भर जाते हैं। तभी देखते देखते बूढ़ी अम्मा देवी शेर पर सवार दुर्गा माँ का रूप ले लेती हैं और अंबिका मुंह के बल गिर जाती है। हे देवी दुर्गा, मैं धन्य हुई माँ, आपने मुझको दर्शन दिया, मेरा नवरात्रि व्रत सफल हुआ। अंबिका, मेरे लिए तुम्हारी भक्ति एकदम सच्ची है। अभी तक मैं तुम्हारी परीक्षा ले रही थी, लेकिन आज से तुम मेरी परम भक्त हो। मैं नवरात्रि में हर किसी के द्वार पर गई, लेकिन किसी ने कुछ ना दिया। लेकिन तुमने गरीबी में भी मेरी कन्या पूजन की जताई इच्छा को पूरा किया। आज से मैं तुम्हें अन्न धन का आशीर्वाद देती हूँ। और याद रखना, इस नवरात्रि के नौ दिनों में जो कोई भी गरीब कन्याओं को मेरे नाम से कन्या पूजन करता है, वह माँ दुर्गा को खिलाता है। ठीक है माँ, मैं हर बार तुम्हारे नाम से कन्या पूजन करूंगी माँ। इसके बाद माँ दुर्गा के हाथ से एक रोशनी निकलकर अंबिका के गर्भ में समा जाती है और अंबिका खुशी से घर आती है। जहां उसकी झोपड़ी की जगह एक आलीशान घर खड़ा था, तो वहीं कंजूसी और कपटपन के चलते मालिनी से उसकी सारी धन दौलत लेकर माँ दुर्गा उसकी दशा कंगाल कर देती हैं।